है गाई नमस्ते वेलकम टू चैनल सनी स्क्राइब मैसल आपका ऊस सनी फिर से आपका बहुत बशुद करता है आपके चैनल सनी स्क्राइब में तो गाज हम आज फिर से एक डॉपिट को लेकर हमारे इस वीडियो में डिसकस करने वाले हम इच एज एवरी पॉइंट डिसकस कर पूछा था कि इस टिबेटन मेस्टिफ के ऊपर एक इंफर्मेटिव वीडियो बनाने के लिए तो मैंने सुझा चलो आज ही बना देते हैं और आप लोगों था यह इंफर्मेशन पहुंचा देते हैं यह टिबेटन मेस्टिफ मैं फिर से बोला हूंग एक बहुत ही लाज आप यह जानेंगे क्या प्राइस ये भी जानेंगे यह सबसे मेंने धि क् Bebd zombies में ठीट मिल सकता है और सबतस्त आते हैं आज बहुत कर थोसके उपर थोरा फोकस करें तो क्या पता चलता है यह ट वह यह डाइ Emperor घॉट होता है मतलब बॉडी का जो बाल होता है वो डॉबल कोट होता है ठीक है डॉबल कोट क्या होता है मैंने बहुत बारी से पहली मैं चाओ चाओ वीडियो बोला था उसमें मैंने शिखाया था कि डॉबल कोट कैसे पहर चाहने थे तो आप लोग प्लीज जाके देख लिए फिलाल तो मै कि तिबेटन मेस्टिव जो है फो डॉबल कोट का अब यह जाइन प्रिट मतलब नहीं स्मॉल नहीं स्टैंडर्ड यह पढ़ता है जाइन केटेगोरी में ठीक है तो यह बहुत ही बड़ा डॉपी लेगा आपको पता चाल जाए गा दूसरे को पी का जो लेंद्थ या साइज होता है बहुत बहुत है कि जो होते हैं वह आपको जर्मन से बढ़ का मिक्स या क्रॉश दे दे थे टिबेरियन मैस्टिफ बोल के इससे पहले आप जान लीजे तिबेरियन मैस्टिफ कौन-कौन सा बल्यके टी करीक्ति होता है नेनुट बन्याता है थिए एक बात लिएन मैस्टिफ कमें नहीं होता है यह जब आप लोग बहुत सारे इन्स्टब्सक मिर में से सब फॉर्तर संधाल कि देंगे है टिबेरिय टोल का नहीं होता है यह मैं बार-बार बोल दे रहा हूँ, Tibetan Mastiff white color को आपको कभी भी नहीं मिल सकता, क्या-क्या color में मिलेगा, मैं फिर से बोल दे रहा हूँ, Black, Z black मिलेगा, Black and tan मिलेगा, Gray color में मिलेगा, Red में मिलेगा, Red के different set में मिलेगा, मतलब Brown वगरा में मिलेगा, Blue-est gray मिलेगा, और Blue color में मिलेगा, इन सब के color के अलावा, और कुछ color अगर आपको दे रहा है, या फिर आ रहा है, वो pure Tibetan Mastiff नहीं होगा, अभी चलिए इनके care के उपर बात करते हैं, ठीक है, तो जान लेते हैं, यह Tibetan Mastiff जो dogweed आप ले रहे हैं, इनका care कैसे खरें, बहुत care करना पड़ेगा, एक proper balance diet देना पड़ेगा, उल्टा-फुल्टा डाइट दोको तो इसका बाल सेडिंग होना, मतलब hair जो है, fall करना लगेगा, तो यह सब आपको care करना पड़ेगा, तो अगर आप उसको इतने गरम इलाक में रखोगे, तो उस बिचारे को, चाहिए आप जितने भी AC कूलर लगाई दो, पर फिर भी उसको इनेशनल आइवर्मेंट में राइने का आदत हो जाता है, तो उसको बहुत दिक्कत आता है, तो प्लीज आप लोग टिबिदन में रखने का सोच रहे हो और आप गरमी इलाके में रहे हो, तो प्लीज टिबिदन में मत रखेएगा, ठीक है, उसके अलावा, अगर आप लोग मोडर एडिया में रख रहे हो, तो वो आप जाके देख सकते हो, आपको पता चल जाएगा, कि आप कैसे डॉबल कोट या फिर कोई भी टिबेटन मस्टिफ हो, या फिर कोई भी अगर घनेवाल वाला डॉग है, और आपके घर में एसी या कुलर के वावस्तन नहीं है, तो आप कैसे करेंगे, ठीक है, वो आप जाएगे और वीडियो देख लिजेए, मैं उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, ठीक है, अच्छा गाइस, अभी अगर आप टिबेटन मस्टिफ इंडियन मार्केट में खरीदने जाओगे, ठीक है, तो आप लोग, अगर आप टिबेटन मस्टिफ बोलें, उनको समझ में नहीं रहे हो, तो आप एक बार पहाडी कुटता या फिर पहाडी डॉग बोलके भी देख सकता हो, हो सकता है, आपका काम बन जाने, ठीक है, इसके अलावा, टिबेटन मस्टिफ जो है अभी इंडियन से ब्रीडर या फिर सेलर के मुताबिक दो कैटेगोरी में आता है, ठीक है, अभी वो मुझे स्योर नहीं है, पर मैंने जितना जाना है उनका से पूछ के, उनका मतापिक फिर से दो कैटेगरी में आता है, उनका मतापिन में मुताबिक जो की साइस में छोटा है पर उसका जो में होता है, जो ऐल है, वो बढ़ा होता है, उसको साये कहते हैं, parallelियन से स्योर नहीं होता है, कि Tibetan Mastiff according to the Indian sellers ठीक है दो टाइप का होता है एक होता है lion headed जो की छोटा और उसका आयाल बना हुआ रहता है और एक है tiger headed जो की लार्ज होता है बहुत ही बड़ा होता है पर उसका कोई अयाल डैक को बना नहीं हो तो आप अपने ही साब से खरीद लेना और एक बड़ तसलिक कर लेना कोई seller या ब्रीडर से ठीक आ इसके साथ सथ प्राइस भी जान ले जए कि इंड़ेन मार्केट में टिबेन मस्टिप का प्राइस अभी क्या चल रहा है तो घुट टिबेन मस्टिप का प्राइस ढ़ी चल रहा ह है ये information अगर आप दिमाग में रखते हो और ये सब दिमाग में रखते हो अगर आप Tibetan Mastiff लेना चाहते है या फिर पसंद करते है तो जाए तुरन जाए और अपने Tibetan Mastiff collect कीजिए Tibetan Mastiff बहुत ही अच्छा एक guard dog होता है बहुत ही loyal होता है और बहुत ही अच्छा एक friend भी होता है ये बच्चे बुड़े ladies सब के साथ घूल मिल जाता है पर ये strangers के लिए बहुत खतरनाक होता है तो ये उसके लिए खतरनाक हो सकता है इसके अलबाग घर के हर एक member के साथ ये बि होता है ये बहुत अच्छा बनेगा बहुत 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 लोगा कॉंकार dog breed है ठीक है पर ये सही है पर उन लोगों का गलती होता है पालन में ठीक है मतलब उसको छोटे से हुसलाइस करते रहना पड़ेगा या फिर बहुत कुछ करना पड़ता है training ठीक है मैं उसके उपर भी एक वीडियो बनाऊंगा वह भी मेरे भाई ने मुझे request करके रखा है कि dog training के उपर एक अलग सा वीडियो बनाई है भया मैं उसमें वीडियो बनाऊंगा ठीक है मतलब मेरे पास तो भी dog नहीं है फिलाल पर फिर भी मैं क्या करूंगा मैं छोटे-छोटे कर tips बताऊंगा तो यह आपको बहुत helpful होगा टिबेन मस्टिफ खरेणने के लिए तो गैस चलिए आज के लिए इतने बहुत जल्दी मिलते है आप लोग के साथ next वीडियो में और कुछ interesting बातों के साथ interesting topic के साथ पर क्या इसे मिले आप लोग subscribe तो कीजिए सबसे पहले subscribe करिए फिर तो आप के साथ मुलाकात होगी ना ठीक है तो आप लोग subscribe करिए लाइक करिए चैनल को subscribe कीजिए comment कीजिए और share कीजिए इस वीडियो को यह बहुत ही informative वीडियो था I guess आपको अच्छा लगा अगर अच्छा लगा तो please share करना like करना और comment में जरूर बतना वीडियो कैसे लगा ठीक है